नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ sone ki eet. एक बार एक संत ने अपने दोनों भक्तों को बुलाया और कहा, आपको यहाँ से पचास कोस दूर जाना है। एक भक्त को एक बोरी खाने का सामान से भर के दिया और कहा, जो लायक मिले उसे देते जाना, यानी रास्ते में जो भी मिले, अगर तुमको लगता है कि वह भूखा है या उसे खाने की ज़रूरत है, उसे इस बोरी में से खाना निकाल कर देते रहना। दूसरे भक्त को एक खाली बोरा दिया और उस भक्त को कहा, रास्ते में उसे जो भी अच्छा चीज़ मिले उसे उस बोरी में भर लेना और मेरे पास ले आना। दोनों निकल पड़े। जिनके कंधे पर सामान था, यानी जिनके बोरी में खाने का सामान था, वह काफ़ी धीरे धीरे चल पा रहा था क्योंकि उसकी बोरी काफ़ी भारी थी। और दूसरा जो भक्त था जिसकी बोरी खाली थी, वह बहुत ही आराम से चल रहा था और मज़े में चल रहा था। थोड़ी दूर जाने के बाद खाली बोरी वाले भक्त को एक सोने की ईंट मिली और ईंट सोने की होने की वजह से भक्त को लगा कि यह तो बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है और अच्छा सामान है। उसने उसे बोरी में डाल दिया। थोड़ी दूर और चला तो फिर उसे एक और सोने की ईंट मिली। उसने उसे भी उठा लिया और अपने बोरी में डाल लिया। वह जैसे जैसे आगे चलता गया उसे सोने का ईंट मिलता गया और वह बोरी में भरता हुआ चला गया। और एक समय ऐसा आया कि जब बोरी का वजन इतना ज़्यादा बढ़ गया तो वह उसे संभाल भी नहीं पा रहा था। उसका चलना मुश्किल हो जा रहा था और सांस लेने में भी तकलीफ हो रही थी। और दूसरा भक्त जैसे जैसे आगे चलता गया, रास्ते में जो भी मिलता उसे बोरी में से खाने का सामान देता गया। धीरे धीरे बोरी का वजन कम होता गया और उसका चलना भी आसान होता गया। जो भक्त अपने बोरी में से निकालकर खाने का सामान बांटता गया, उसका मंजिल तक पहुंचना आसान हो गया। और दूसरा भक्त जो खाली बोरी में साथ चला था, सोने की ईंट मिलती गई जिसे बोरी में भरता गया, जिसके कारण उसका चलना मुश्किल हुआ। धीरे धीरे बोरी का वजन इतना ज़्यादा हुआ कि उसे कंधे पर रखकर चलते चलते उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। तो दोस्तों, आशा करता हूँ यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी। तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।